नमस्कार स्वागात है आपका बिहारी नियुज में मेरत निसेन भारती अज हम बात करेंगे रेलवे को लेकर रेलवे में एक कए नियमों में बदलाब किया रहें ऐसे में एक बड़ा बदलाब किया जिसमें उन्होंने बोर्डिंग अस्टेशन बदलने की सुविधा परदा जिसमें उन्होंने कहा है कि अगर कोई भी यात्री रेलवे से सफर करना चाहते हैं तो वे मूल अस्टेशन पर नहीं हैं और किसी और अस्टेशन पर हैं तो वे मूल अस्टेशन में बदलाब कर सकते हैं रेलवे की तरफ से जारी अपडेट में कहा गया है कि मूल का यात्री की पहुंच से काफी दूर होने की वज़ा से ट्रेन के छुटने का भी डर रहता है इसलिए अगर ट्रेन यात्री की पहुंच से करीब अस्टेशन पर रुख जाती है तो यात्री को अपना बोर्डिंग अस्टेशन डिवाइज कर सकते हैं I.R.C.T. ने यात्रियो यात्री अपना बोर्डिंग अस्टेशन में बदलाब करना चाहते हैं उन्हें ट्रेन छुटने के 24 घंटे पहले आउनलाइन बदलाब करना होगा लेकिन मुसाफिरों को I.R.C.T.C. की अधिकारी वेफसाइट के अनुसार यात्री अगर एक वार अपना बोर्डिंग अस् पलांटी के साथ साथ बोर्डिंग पॉइंट और रिवाइज बोर्डिंग अस्टेशन से ट्रेन नहीं पकड़ सकते हैं याद रखें कि अगर यात्री बोर्डिंग अस्टेशन से बीना बदलाब के दुसरे अस्टेशन से ट्रेन पकड़ते हैं तो उन्हें पलांटी के सा पासबस्त हो लें कि हम कहां से कहां जाना चाहते हैं और हम उस बोर्डिंग अस्टेशन पे उस समय होंगे यह नहीं हम जाने लेते हैं उस बोर्डिंग अस्टेशन को बदलने का तरीका कौन सा है सबसे पहले आपको आयर सीटिसी के अदिकारिक वेबसाइट www.irctc.co.in पर जाना होगा यहां पर जाने के बाद आपको लॉगिन करना होगा जो कि आयर सीटिसी की वेबसाइट पर जब टिकट काटेंगे उसमें भी आप से एक लॉगिन आईडी और उसका पास्वर्ड मांगा जाएगा तब आप जो है आया सीटिसी पर कोईशी भी ट्र दोड़ेगा इसने ड्रॉप डॉन में उस ट्रेंग के लिए नया बोडिंग चुनेंगे नया चुनने के बाद आपको सिस्टम से कनफर्मेशन मांगा जाएगा उसके बाद फिर आप ओके का किलिक करेंगे बोडिंग असे बदलने का एक समय में पर आएगा और उस तरह से आप अपने यातरा से पहले बोडिंग अस्टेशन में बदलाब कर सकते हैं आपको बता दें कि आया से टिसी दौरा की गए इस बदलाब से यातरियों को कितना लाब मिल पाएगा ये तो आने वाले समय में ही पता सलेगा लेकिन यातरियों के लिए यह एक अच्छी ख़ब के लिए बने रहें भी आरी नियूज के साथ मुझे दिजिए इजाजत धन्यवाद